Base smartphones Under 12,000 जो हमको 2019 में 10,000 की प्राइज़ी देखने को मिलते थे वो 2020 में हमको 12,000 की प्राइज़ी में देखने को मिलते है हालनकि काफी सारे सेल में हमको काफी कुस देखने को मिल चुका है और अभी भी ये काफी डिल्स में आपके लिए कमाल के लिए करे हूँ इस डिस्प्ले को बेस्ट चार्जिंग को मतलब ये चार्जिंग किसी फोन में बेस्ट है तो हाँ वो 12,000 की प्राइदिंग को बिल्कुल जेस्टिफाई करता है और इसके बाद कुछ 5 स्मार्ट फोन है जो बिल्कुल आपको एकदम सैटिस्फाई करने वाले है तो वीडियो तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि मैंने इस लिस्पे किसी को भी कोई प्राइविटी नहीं दी है ऐसे ही मैंने अलग-बाद स्मार्फोन को चूच किया है जो अलग-बाद के आते हैं अब यहां पे मैं बीच में आलास पे बता दूँगा इन पांस स्मार्टफो आपको आने वाले तो सालों तक बिल्कुल गारंटीड अपडेट देखने को मिलने वाले हैं इसमें टाइम तो यह काफी कमाल की चीज हो जाती है उसका मज़ा कुछ अलगी है क्योंकि यहां पे कोई किसी प्रगार कोई एड्स नहीं है कोई ब्लुट वेर नहीं है कुछ प्र आपको नहीं देखने को मिलता है सारी आपकी मर्जी की चीजी है मर्जी के नोटिफिकेशन होने वाले हैं इसमें वो 6.67 इंचेज की IPS LCD Full HD Plus डिस्प्ले देखने को मिलती है 48 निगा फुसल का Quad rear camera है और इसके साथ हम को देखने को मिलती है 5000 मिलेंपरार की बेटरी 18 वोट की फास चार्जिंग है टाइप-C की तुरू मिलती है और इसमें देखने को मिलता है अब यह काफी डिसेन सा प्रोसेसर है यहां पर आप काफी ठीक ठक से आप गेमिंग भी कर सकते हो इसका फोर्ज भी सिक्टी फोर्ज भी का वेरेंट है वह हम गो देखने को मलता है तो डेफिनिटली आप Micromax in Note 1 के साथ जा सकते हो और उसके बाद जो इस लीस्ट में मैंने दूसरे अनुर्पाजी स्मार्फोन को रखा है वो है Realme 7i अब यह रिसेंटली कुछ दिनों पहले लोंच हुआ था इसमेंगो 6.5 इंचेज के HD PLUS 90Hz हाय रिफ्रेसेट वाली डिस्पेल देखने को मिलती है इस प्राइज में जो कोई भी हाय रिफ्रेसेट प्रवाइड नहीं करता है तो डिफिनिटली यह आपके लिए अगर आप स्मूथनेस से थोड़ा सा प्यार करते हो वो आपके लिए प्रायोटी है तो यह आपके लिए कमाल की चोईस बन सकती है इसके साथ इसमें 64 में आउसल का क्वार्ट रियर कैमरा देखने को मिलता है और इसके साथ स्नेप ड्रे हो सकती है अगर आप एक हायर रिफ्रेंस रेट को यूज करना चाहते हो और इसके साथ आपको 64 मेगा फिसल वाले थोड़े से बड़े नमर वाले कैमरा से प्यार है तो और इसके बाद जो तीसरे नमर पर मैंने इस स्मार्टफोन को रखा है वो है रेड्मी नोट 9 प्रो अ प्राइड माउंटर फिंगर प्रिंट है 64 मेगा उसल का क्वार्ड रेर कैमरा है स्नेपड्रेगन 720G है जो अपने साथ 2,55 अंतुतू बेंचमार्क स्को लेके आता है तो डेफिनिटि आपके लिए काफी कमाल की ओल्राउंडर परफॉमेंस प्रोड़े करने वाला स्मार्ट होती है तो वो डेफिनेटली इस फोन के साथ जा सकता है 5,020 mAh की बैटरी है 18W के फास्चारजिंग है USB Type-C है और इसका जो फोर्ज भी 128GB वाला वेरेंट है वो आपको देखने को मिल सकता है 12,500 की प्राइज अगर आप अमेजून पे कार्ड को यूज करते हुए इसको पा M2 अब इसमें को देखने को मिलती है 6GB RAM वो भी 10,900 999 की प्राइज रेंज में अब यहां पर हमको यह देखने को मिलता है 6.5 इंचेज की फुल-HV डिस्प्ले के साथ इसमें इसी के साथ हीलियो जी 80 वाला प्रोसेसर है 30 मिका उसल का क्वार रेर कैमरा है 5000 mAh की बैटरी है 18 15 वोट के फास चार्जिंग है USB Type-C देखने को मिलती है और बैक में हमको फिंगर पेंट देखने को मिल जाता है और इसका दो 6GB 64GB वाला वेरिंट है वो आपको 10,000 ट्रिपल लाइन में देखने को मिलता है तो कार्ड लगाने को पाद यह और भी कम हो जाएगा तो अगर देखने को मिलता है 6.4 इंचेस का Super AMOLED डिस्प्ले अब इस प्राइज में आपको सबसे कमाल डिस्प्ले एक्स्प्रियंस देने वाला है वो यही संसंग लेक्सी M21 है तो इसको वीडियो देखने से जदा प्यार है वो पुरे दिन वीडियो बगरा देखता है या फिर ओन- देखने को मिलता है और इसका सब कुछ बहुत ही कमाल का है और इसका सब कर देखने को मिलता है तो आप इसको भी कंसिडर कर सकते हो अगर आपके लिए Super AMOLED डिस्प्ले प्रायरूटी है तो बैस यार यही कुछ पाँ स्मार्टफोन थे जो इस 12,000 की प्राइज को मुझे ल करते हैं बागि आपके कोडिंग कोई और यहाँ पर आना चाहिए या फिर आपका कौंसा है बेस्ट इनी पाँ स्मार्टफोन में से आप किसके साथ जाने वाले हो या फिर नहीं प्राइब आने वाले हो तो आपके कोडिंग कोंसा इस प्राइस को बिलकुल करता है नीचे लिक के बताना अपनी राइब बिलकुल भी मत बुलना बाकि आज की वीडियो में सिर्फ इतना है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो डिफिनिली आपको वीडियो को लाइक करना है सेर करना और इसके आज सब्सक्राइब करना है एज जी लाह वे दे और मैं मिलूँगा आपसे अगले वाले वीडियो में तक के लिए गड़ पाई